हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज खेले गए ipl के 24वें मैच में, जो कि Mumbai Indians versus Rajasthan Royals के बीच में खेला गया। दोस्तों दोस्तों आज का ये मैच बड़ा ही सही रहा, एक अच्छा स्कोर खड़ा किया राजस्थान की टीम ने, लेकिन मुंबई इंडियंस की टीम ने बड़े ही ईजिली तरीके से उसे चेज कर लिया। राजस्थान रॉयल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 4 विकेट खोकर 171 रन बनाए, जिसके जवाब में मुंबई इंडियंस ने सिर्फ 18.3 ओवर में 3 विकेट खोकर एक सौ बहत्तर रन बनाकर ये ipl का 24वां मैच 7 विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों अब मैं बताता हूं आज के पूरे मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों आज मुंबई इंडियंस ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी का फैसला किया और उन्होंने राजस्थान रॉयल्स को बल्लेबाजी का न्योता दिया। दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की टीम जब पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो उनकी शुरुआत अच्छी रही। 2020 के हिसाब से काफ़ी अच्छी शुरुआत की उन्होंने और एक स्कोर भी अच्छा खासा खड़ा किया। दोस्तों दोस्तों जो आरआर की टीम का पहला विकेट था वो आरआर के कुल स्कोर 66 रन पर गिरा जोस बटलर के रूप में। जोस बटलर ने आउट होने से पहले 32 गेंदों पर धुआंधार 41 रन बनाए, 3 चौके और 3 छक्कों की मदद से। और दोस्तों ये विकेट राहुल चहर द्वारा लिया गया, ये स्टंप आउट हुए। इसके बाद राजस्थान रॉयल्स का दूसरा विकेट राजस्थान रॉयल्स के कुल स्कोर 91 रनों पर गिरा जायसवाल के रूप में। जायसवाल ने आउट होने से पहले 20 गेंदों पर धुआंधार 32 रन बनाए, 2 चौके और 2 छक्कों की मदद से, और इन्हें राहुल चहर ने ही कॉट एंड बोल्ड आउट किया। इसके बाद आरआर का तीसरा विकेट आरआर के कुल स्कोर 148 रनों पर गिरा, जो कि सैमसन के रूप में था। सैमसन ने आउट होने से पहले 27 गेंदों पर शानदार बल्लेबाजी करते हुए और काफ़ी धुआंधार बल्लेबाजी करते हुए 42 रन बनाए 5 चौकों की मदद से, और इन्हें बोल्ट ने बोल्ड किया। इसके बाद आरआर का चौथा विकेट आरआर के कुल स्कोर 158 रनों पर गिरा, जो कि शिवम दुबे के रूप में था। शिवम दुबे ने आउट होने से पहले 31 गेंदों पर 35 रन बनाए, 2 चौके और 2 छक्कों की मदद से, और इन्हें बुमराह ने कॉट एंड बोल्ड किया। दोस्तों इसके बाद आरआर का कोई विकेट नहीं गिरा और आरआर की तरफ से मिलर ने 4 गेंदों पर 7 रन बनाकर लास्ट तक not out रहे। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका लगाया और रियान पराग 7 गेंदों पर 8 रन बनाकर लास्ट तक not out रहे। इन्होंने भी अपनी पारी में एक चौका लगाया। दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की तरफ से उन्होंने 20 ओवर में 4 विकेट खोकर 171 रन बनाए और मुंबई इंडियंस के सामने जीत के लिए एक सौ बहत्तर रनों का टारगेट रखा। दोस्तों मुंबई इंडियंस की बॉलिंग आज अच्छी रही, उन्होंने इतना स्कोर तो नहीं बनने दिया, लेकिन उन्होंने एक एवरेज बॉलिंग कह सकते हैं, ना ज़्यादा अच्छी ना ज़्यादा बुरी बॉलिंग रही उनकी।
दोस्तों, मुंबई इंडियंस की तरफ से बोल्ट ने चार ओवर में सैंतीस रन देकर एक विकेट लिया। बुमराह ने चार ओवर में पंद्रह रन देकर एक विकेट, जयंत यादव ने तीन ओवर में सैंतीस रन देकर जीरो विकेट, कॉल्टर नाइल ने चार ओवर में पैंतीस रन दिए और जीरो विकेट, राहुल चहर ने चार ओवर में तैंतीस रन देकर दो विकेट और कृणाल पांड्या ने एक ओवर में बारह रन देकर जीरो विकेट लिए। इस प्रकार मुंबई इंडियंस की टीम के सामने जीत के लिए एक सौ बहत्तर रनों का टारगेट था। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की टीम जब एक सौ बहत्तर रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उन्होंने भी जीत की मंशा साफ जाहिर कर दी। उनकी भी अच्छी शुरुआत हुई। हालांकि पहले दो विकेट जल्दी गिरे, लेकिन ज़्यादा जल्दी भी नहीं कह सकते, अच्छे खासा स्कोर बनाने के बाद गिरे, लेकिन उसके बाद उन्होंने संभल कर खेलते हुए सिर्फ तीन विकेट खोकर ही जीत हासिल कर ली। मुंबई इंडियंस का पहला विकेट मुंबई इंडियंस के कुल स्कोर उनचास रनों पर गिरा, जो कि रोहित शर्मा के रूप में था। रोहित शर्मा ने आउट होने से पहले सत्रह गेंदों पर चौदह रन बनाए एक छक्के की मदद से, और ये विकेट क्रिस मॉरिस द्वारा लिया गया। इसके बाद मुंबई इंडियंस का दूसरा विकेट मुंबई इंडियंस के कुल स्कोर तिरासी रनों पर गिरा, जो कि सूर्य कुमार यादव के रूप में था। सूर्य कुमार यादव ने आउट होने से पहले एमआई की तरफ से दस गेंदों पर सोलह रन बनाए तीन चौकों की मदद से, और ये विकेट क्रिस मॉरिस द्वारा लिया गया। इसके बाद मुंबई इंडियंस का तीसरा विकेट मुंबई इंडियंस के कुल स्कोर एक सौ छियालीस रनों पर गिरा, जो कि कृणाल पांड्या के रूप में था। पांड्या ने आउट होने से पहले दोस्तों 26 गेंदों पर धुआंधार उनतालीस रन बनाए दो चौके और दो छक्कों की मदद से, और इन्हें मुस्तफिजुर ने बोल्ड किया। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की तरफ से डिकॉक 50 गेंदों पर सबसे अच्छी बल्लेबाजी करते हुए 70 रनों पर नॉट आउट रहे। इन्होंने अपनी पारी में छह चौके और दो छक्के लगाए और ये लास्ट तक नॉट आउट रहे। और क्योन पोलार्ड जो कि आठ गेंदों पर 16 रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे, इन्होंने अपनी पारी में दो चौके और एक छक्का लगाया। इस प्रकार मुंबई इंडियंस ने केवल 18.3 ओवर में तीन विकेट खोकर एक सौ बहत्तर रन बना डालिए और मुंबई इंडियंस ने ipl का ये चौबीसवां मैच सात विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों आज आरआर की बैटिंग तो काफ़ी अच्छी रही, लेकिन बॉलिंग बिल्कुल बेकार रही। उन्होंने बिल्कुल भी मुंबई इंडियंस के ऊपर हल्का सा भी कोई प्रेशर नहीं डाला, बिल्कुल दबाव उन्होंने नहीं डाला। दोस्तों दोस्तों आरआर की बॉलिंग की अगर हम बात करें तो चेतन सकारिया ने तीन ओवर में अठारह रन देकर जीरो विकेट लिए। जयदेव उनादकट ने चार ओवर में तैंतीस रन देकर जीरो विकेट, मुस्तफिजुर रहमान ने तीन पॉइंट तीन ओवर में सैंतीस रन देकर एक विकेट, क्रिस मॉरिस ने चार ओवर में तैंतीस रन देकर दो विकेट, राहुल तेवतिया ने तीन ओवर में तीस रन देकर जीरो विकेट और शिवम दुबे ने एक ओवर में छः रन दिए और जीरो विकेट लिए। इस प्रकार दोस्तों ipl का चौबीसवां मैच एमआई मतलब मुंबई इंडियंस की टीम के नाम रहा। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि सबको आज के मैच के बारे में पता चल सके। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि आरआर के इतना अच्छा स्कोर खड़ा करने के बावजूद भी वो कैसे हारे, आपकी नज़रों में जो भी उनका रीज़न है आप हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसा ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।